Hello everyone, welcome back to Hindi HOTCHPOTCH. Hindi HOTCHPOTCH के नए वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूं कि आप सभी सकुशल हैं। दोस्तों, वर्णविच्छेद विषय पर जो मैंने वीडियो किया था, शायद सारे लोगों ने देखा होगा, आप सारे लोगों को वो वीडियो पसंद आया होगा। तो दोस्तों, इस वीडियो द्वारा हम लोग सीबीएसई दसवीं कक्षा के एक महत्वपूर्ण विषय की जानकारी प्राप्त करेंगे। तो उसके पहले अगर आप पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं तो कृपया लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी कीजिएगा। दोस्तों, इस वीडियो द्वारा हम लोग समास की जानकारी प्राप्त करेंगे। समास एक आसान विषय है, पर कभी-कभी छात्रों को इस विषय पर बहुत संदेह भी हो रहा है। समस्त पद क्या होगा, कैसे समास विग्रह करना है, कौन सा भेद है, इन सारी बातों पर कभी-कभी छात्रों को संदेह हो रहा है। तो दोस्तों, इस वीडियो द्वारा हम लोग इन सारे संदेहों को दूर करेंगे और समास विषय की जानकारी प्राप्त करेंगे। तो दोस्तों, आइए जानें समास। समास का मतलब क्या है। आसान शब्दों में यह संक्षिप्तीकरण है, या नहीं तो संक्षिप्त रूप में लिखना है समास। उसकी परिभाषा देखें तो इस प्रकार है: दो या उससे अधिक शब्दों को मिलाकर नया, छोटा एवं सार्थक शब्द बनाने की जो प्रक्रिया है वो है समास। उदाहरण देख लीजिएगा, रसोई के लिए घर, इसका समस्त पद बनेगा रसोई घर। यहाँ पे रसोई करने के लिए घर है, पर वहां पे भी हम लोग क्या है, संक्षिप्त रूप में हम लोग लिख रहे हैं, तो रसोई घर आएगा। और इसका स्पष्टीकरण माने समास विग्रह करते समय हमें रसोई के लिए घर लिखना है। दूसरा शब्द देखिएगा, रेलों पर चलने वाली गाड़ी, रेलगाड़ी। तो वैसे संक्षिप्त रूप में लिखने की जो प्रक्रिया है वो है समास। आगे देखिएगा, इस विषय में तीन शब्द है, तीन टर्मिनोलॉजी है। एक तो समस्त पद, दूसरा है समास विग्रह, तीसरा है समास के भेद। समस्त पद या सामासिक पद, ये क्या होता है? यह समास प्रक्रिया द्वारा हमें जो शब्द, नया शब्द मिल रहा है वो है समस्त पद। दूसरा था समास विग्रह, यह क्या है? जब हम लोग इसका स्पष्टीकरण लिख रहे हैं तो माने इसे तो क्या है, अनेक शब्दों में जब लिख रहा है तो उस समय हमें समास विग्रह मिलेगा। उसके बाद तीसरा था समास के भेद, कौन-कौन से भेद होते हैं। समास के भेदों की ओर जाने से पहले समास की कुछ और जानकारी हम लोग प्राप्त करेंगे। देखिएगा, समस्त पद में जो हमें तो नया शब्द मिला है, समास प्रक्रिया द्वारा हमें जो नया शब्द मिला है समस्त पद, उसमें दो पद होते हैं। पहला पद है पूर्व पद, दूसरा पद है उत्तर पद।
आगे देखिएगा, समास विग्रह मैंने जो कहा स्पष्टीकरण है। समस्त पद या नहीं तो सामासिक पद वो हमें संक्षिप्तीकरण या नहीं तो समास प्रक्रिया द्वारा हमें तो मिल रहा है। आगे जाएंगे, समास के कितने भेद होते हैं और कौन कौन से हैं। समास के छह भेद होते हैं। पहला है अव्ययी भाव समास, दूसरा है Tatpurush Samas, तीसरा है कर्मधारय समास, चौथा है द्वंद्व समास, पांचवा है द्विगु समास, छठा है बहुव्रीहि समास। तो हम लोग देखेंगे इसका वर्गीकरण किस प्रकार किया गया है। तो पहले हम लोगों ने देखा था पूर्व पद और उत्तर पद, उसी के हिसाब से इसका वर्गीकरण किया गया है। देखिएगा, जिस समस्त पद में पूर्व पद प्रधान होता है वह कौन कौन से है? अव्ययीभाव समास और द्विगु समास। तो अव्ययीभाव और द्विगु समास में पूर्व पद प्रधान होते हैं। दूसरा था उत्तर पद प्रधान। तत्पुरुष और कर्मधारय समास में उत्तर पद प्रधान होता है। तीसरा है दोनों पद, उत्तर पद भी और पूर्व पद भी, दोनों पद प्रधान होते हैं। तो यह है द्वंद्व समास। चौथा है तीसरा पद प्रधान होता है। पहले हम लोगों ने देखा पूर्व पद और उत्तर पद, दो पद ही थे हमारे पास, अभी तो तीसरा पद, इसका मतलब है एक विशेष अर्थ, ये दोनों पद प्रधान ना होकर विशेष अर्थ प्रधान होता है। यह समास है बहुव्रीहि समास। तो दोस्तों इस प्रकार समझे तो आपको बहुत आसानी होगी, समास को अच्छी तरह से आप समझ सकते हैं। पूर्व पद प्रधान है अव्ययीभाव और द्विगु में, उत्तर पद प्रधान है तत्पुरुष और कर्मधारय में, दोनों पद प्रधान होते हैं द्वंद्व में। तीसरा पद, ये दोनों पद को छोड़कर तीसरा पद प्रधान होता है या विशेष अर्थ प्रधान होता है बहुव्रीहि समास में। तो दोस्तों दोस्तों पहले हम लोगों ने अव्ययीभाव समास की चर्चा की थी, अभी हम लोग करेंगे Tatpurush Samas की चर्चा। हम लोगों ने देखा Tatpurush Samas में उत्तर पद जो कारक से संबंधित है, कारक शब्दों से संबंधित है, वो प्रधान होता है। तो Tatpurush Samas की जानकारी प्राप्त करने से पहले हमें कारक शब्दों की जानकारी प्राप्त करनी है। सर्वनाम और कारक, इस संबंधित एक वीडियो मैंने पहले किया था, कारक से संबंधित और जानकारी के लिए वो वीडियो देखिएगा। अभी हम लोग जानेंगे Tatpurush Samas. Tatpurush Samas के कितने भेद होते हैं और कौन-कौन से हैं। Tatpurush Samas के छह भेद होते हैं। पहला है कर्म तत्पुरुष। कारक के जैसे ही नाम है कर्म, कर्म तत्पुरुष। कर्म तत्पुरुष है को। करण तत्पुरुष से द्वारा, संप्रदान तत्पुरुष के लिए, अपादान तत्पुरुष से, संबंध तत्पुरुष का के की, अधिकरण तत्पुरुष में पर। अभी हम लोग एक एक Tatpurush Samas को लेकर जानेंगे ये क्या है।
कहा कर्म तत्पुरुष, इसका कारक कौन सा है? को है। इसमें उत्तर पद जो कारक से संबंधित है वो प्रधान होता है। देख लीजिएगा, को कर्म तत्पुरुष के उदाहरण कौन कौन से हैं? ग्राम गद, ग्राम को गद, गया हुआ, गद माने गया हुआ। यश प्राप्त, यश माने प्रशस्ति, यश को प्राप्त। देश गद, देश को गया हुआ, देश को गद या देश को गया हुआ। अगला है स्वर्ग प्राप्त, स्वर्ग को प्राप्त। जेब कतरा, जेब को कतरने वाला। तो ये सारे कर्म तत्पुरुष के उदाहरण हैं। कर्म तत्पुरुष के कारक है को। आगे जाएंगे करण तत्पुरुष। करण तत्पुरुष में से, द्वारा इन कारकों का प्रयोग हो रहा है। यहाँ पे जानने की एक और बात है, करण में किसी का प्रयोग होने का बोध हो रहा है या नहीं तो जॉइनिंग का प्रयोग हो रहा है, जॉइनिंग या यूजिंग का बोध हो रहा है, समझाने के लिए बोल रहा हूँ। उदाहरण देख लीजिएगा, हस्तलिखित, हाथ से लिखित, माने यहाँ पे हाथ का प्रयोग हो गया, हाथ से लिखित। मदांध, मद से अंधा। जन्मांध, जन्म से अंधा। यहाँ पे जन्म से लेकर अंधा है, पर हम लोग ऐसे पूरा नहीं लिखेंगे, पहले कहा था छोटा करके ही लिखेंगे, जन्म से अंधा। भयाकुल, भय से आकुल। तुलसीकृत, तुलसी द्वारा कृत। करण तत्पुरुष में से द्वारा कारक है, इसमें जॉइनिंग या यूजिंग का बोध हो रहा है। आगे जाएंगे, संप्रदान तत्पुरुष, इसका कारक है के लिए। उदाहरण इस प्रकार है, विद्यालय, विद्या के लिए आलय। यहाँ पे विद्या प्राप्त करने के लिए आलय है, हम लोग प्राप्त शब्द नहीं लिखेंगे, वहां पे भी इसका लोप हो रहा है, तो ऐसे ही हमें तो समास विग्रह लिखना है। विद्या के लिए आलय। पुस्तकालय, पुस्तक के लिए आलय या पुस्तकों के लिए आलय, पुस्तकें रखने के लिए आलय है, पर हम लोग पुस्तक के लिए आलय या पुस्तकों के लिए आलय लिखेंगे। मार्ग व्यय, मार्ग के लिए व्यय। माल गाड़ी, माल के लिए गाड़ी। सत्याग्रह, सत्य के लिए आग्रह। तो यहाँ पे ऐसे ऐसे बीच बीच में आपको क्या है अजीब लगेगा, पुस्तक के लिए आलय, घर, घर पुस्तक के लिए घर नहीं, वैसे नहीं है, असल में पुस्तकें रखने के लिए आलय है। दोस्तों संप्रदान तत्पुरुष में के लिए कारक का प्रयोग हो रहा है। आगे जाएंगे, आगे है अपादान तत्पुरुष, इसका भी कारक से है। करण कारक का तत्पुरुष भी से था, यहाँ पे भी से है। तो यहाँ और करण में माने अपादान और करण में क्या क्या अंतर है वो भी हम लोग जानेंगे। करण में हम लोगों ने देखा था वहां पे यूजिंग या जॉइनिंग का बोध हो रहा है। जॉइनिंग इसलिए वहां पे कहा क्योंकि यहाँ सेपरेशन का बोध हो रहा है, यहाँ पे अलग अलग होने का, पृथक होने का बोध हो रहा है। देखिएगा उदाहरण, रोग मुक्त, रोग से मुक्त, तो रोग हमसे अलग हो गया। धनहीन, धन से हीन, तो धन हमारे पास नहीं है तो धन से हीन है। पद भ्रष्ट, पद से माने रास्ते से भ्रष्ट माने अलग हो गया। लक्ष्यहीन, लक्ष्य से हीन हो गया, लक्ष्य से भटका हुआ है। सेवा मुक्त, सेवा से मुक्त, रिटायर हो गया माने सेवा अभी नहीं है, तो यहाँ पे अलग होने का, पृथक होने का भाव हो रहा है, इसलिए ये अपादान भी से है। करण भी से है, करण में ज्वाइनिंग का बोध हो रहा है, अपादान में अलग होने का बोध हो रहा है। आगे जाएंगे, आगे है संबंध तत्पुरुष। संबंध तत्पुरुष के कारक है का, के, की। देखिएगा, राजपुत्र, राजा का पुत्र। घुड़ दौड़, घोड़ों की दौड़। पराधीन, परों के अधीन। आज्ञानुसार, आज्ञा के अनुसार। राजाज्ञा, राजा की आज्ञा। दोस्तों, संबंध तत्पुरुष में का, के, की इन कारक शब्दों का प्रयोग हो रहा है। आगे देखिएगा, अधिकरण तत्पुरुष। अधिकरण तत्पुरुष में दो कारक है, मैं, इन, पर, ऑन। देखिएगा, जलमग्न, जल में मग्न। सिर दर्द, सिर में दर्द। दान वीर, दान में वीर। आगे पर, आप बीती, आप पर बीती, जो पास्ट जो हो गया है। घुड़सवार, घोड़े पर सवार। रेलगाड़ी, रेलों पर चलने वाली गाड़ी। तो अभी हम लोगों ने चर्चा की है तत्पुरुष समास की। तत्पुरुष समास के छह भेद होते हैं। कर्म तत्पुरुष, कर्म तत्पुरुष का कारक है को, करण तत्पुरुष से के द्वारा, प्रधान तत्पुरुष के लिए, अपादान तत्पुरुष से, संबंध तत्पुरुष का के की, अधिकरण तत्पुरुष में पर। दोस्तों, यहाँ करण और अपादान दोनों का कारक से है। करण में यूजिंग का बोध हो रहा है, ज्वाइनिंग का बोध हो रहा है, और अपादान में अलग या पृथक होने का, सेपरेशन का बोध हो रहा है। दोस्तों, आपको तत्पुरुष समास की थोड़ी बहुत जानकारी मिली होगी। अगले वीडियो में हम लोग कर्मधारय समास की चर्चा करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो कृपया लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर भी कीजिएगा। वीडियो अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे। Thank you.